अयोध्या पहुँचे उत्तर प्रदेश पिछड़ा वर्ग कल्याण एवं दिव्यांगजन सशक्तिकरण स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री नरेंद्र कश्यप ने विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक की। इसके बाद उन्होंने कहा कि दिव्यांगजनों को सशक्त बनाने के लिए सरकार भरण पोषण की धनराशि देती है। इसके साथ ही दिव्यांग दंपति की शादी के अनुदान के रूप में सरकार पैंतीस हजार की धनराशि देकर उनका आर्थिक सहयोग करने का काम कर रही है। वहीं दुकान निर्माण व संचालन के लिए दस हजार से बीस हजार की राशि देकर उनको रोजगार से जोड़ने का काम किया जा रहा है। कोक्लियर इम्प्लांट के माध्यम से ऐसे दिव्यांग जिनके शारीरिक क्षमता पैदा होती है, छह लाख की धनराशि खर्च करके उनका ऑपरेशन कराकर और जीवन को सामान्य करने का काम करते हैं। उन्होंने कहा कि साल 2017 में दिव्यांगजनों को भरण पोषण की राशि के रूप में मात्र तीन सौ रुपये महीना मिलता था, लेकिन जब से यूपी की जनता ने योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री की कमान सौंपी है, तब से यह राशि तीन गुना से भी अधिक बढ़ाकर एक हजार रुपये कर दी गई है। वहीं वित्तीय प्रबंधन उत्तर प्रदेश में और मजबूत होंगे। हमारी सरकार आगे भी पेंशन की राशि को बढ़ाने पर विचार करेगी।
उत्तर प्रदेश में दिव्यांगजनों को सशक्त करने के लिए भरण पोषण की धनराशि के अलावा हम दम, दिव्यांग दंपति की शादी के अनुदान के रूप में पैंतीस हजार की धनराशि देकर उनको आर्थिक सहयोग करने का काम करते हैं। इसके अलावा दुकान निर्माण, दुकान संचालन के लिए दस हजार से बीस हजार की धनराशि देकर उनको रोजगार से जोड़ने का काम करते हैं। कॉकलियर इम्प्लांट के माध्यम से ऐसे दिव्यांग जिनके शारीरिक अक्षमता पैदा होती है, छह लाख की धनराशि खर्च करके हम उनका ऑपरेशन करा के उनके जीवन को सामान्य करने का काम करते हैं। बचपन डे केयर सेंटर, समेकित विद्यालय, संकेत विद्यालय, यूनिवर्सिटीज़ के माध्यम से हम दिव्यांगजनों के बौद्धिक विकास की योजनाओं को आगे बढ़ाते हैं। ऐसी अनेकों योजनाएँ हैं जिनके माध्यम से प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी दिव्यांगजनों को सशक्त बनाने में संकल्पित होकर लगे हैं।
सर क्या इस पे सरकार विचार?
दिव्यांगजनों को और प्रदेश की जनता को इस बात की जानकारी है कि 2017 में दिव्यांगजनों को भरण पोषण की राशि के रूप में मात्र तीन सौ रुपये माहवारी मिलते थे। जब से उत्तर प्रदेश की सत्ता की बागडोर उत्तर प्रदेश की यशस्वी जनता ने माननीय मुख्यमंत्री जी को सौंपी है, इस तीन सौ रुपये की राशि को बढ़ाकर एक हजार रुपये किया गया, यानी तीन गुना से भी ज़्यादा धनराशि हमारे मुख्यमंत्री जी ने दिव्यांगजनों के हित में बढ़ाई है। इसलिए मैं समझता हूं कि किसी का ये कहना कि हमारी सरकार में दिव्यांगजनों को भरण पोषण की राशि कम मिल रही है, मेरे ख्याल उचित नहीं होगा। फिर भी आने वाले समय में जैसे ही वित्तीय प्रबंधन उत्तर प्रदेश में और मजबूत होंगे, हम आगे भी पेंशन की राशि को बढ़ाने पर विचार।